तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले कोश्चन को देखते हैं हम लोग एक अच्छा सा कोश्चन है यह बेसिकली इलेक्ट्र स्टेट का है ट्वल्थ का पर इसको हम यहीं पर करेंगे बोर हाइड्रोजन एटम इलेक्टान अर्ट्र सेंटर हो चलो ए Their current को मान लेते हैं कि एक सिस्थ आर्बीट सर्कल में जा रहा है और यह जो है पोजिटिवली चार्ज प्रोट्वन है और यह इलेक्ट्रॉन है और ये radius आ रहे है, ये electron है और ये positron plus है, hydrogen है, तो hydrogen है तो इसके उपर भी charge जो है, वो plus E ही आता है, ठीकिन है, एक electron होता है और एक ही proton होता है, तो यहां से मैं आपको अच्छे से represent कर देता हूँ, इस पे जो charge है, इस वाले पे electron पे charge में Q1 जो है, वो minus E है, और इस वाले पे charge ह जो Q2 है, वो hydrogen है, तो plus E है, इतना, अब proton के round, proton center पे आ गया, इलेक्टान उसका चक्कर लगा रहा है, तो assume to be the inertial frame, मतलब सब कुछ है ground से देखा जा रहा है, ठीकिना, तो ground से कर मैं देख रहा हूँ, तो मुझे centripetal के concept करूँगा, ना कि centrifugal से करूँगा, the centripetal force provided kulamik attraction, म centripetal force कहां से मिलेगा, तो centripetal force जो मिलेगा, वो kulamik attraction से मिलेगा, centripetal acceleration और ये electrical attraction ही centripetal देगा, in the ground state, तो तो अगर ये बच्चों ground state है, तो इस ground state की जो radius है, वो 5.3 into 10 की power, minus 11 meter है, और E की value जो होती है, 1.6 into 10 की power, minus, E की value, minus 19 kulam, charge और इलेक्टान है, अप्रोटान पर जो magnitude है, find the speed of the electron around the circle, ठीकने, अब जो electronic uniform speed से move कर रहा है, तो ये जो uniform speed है, ऐसे circle में जा रहा है, तो इस speed की हमें calculation करनी है बच्चों, और यहाँ दिया है, कि mass आप दा electron कितना लेना है, 9.10 into 10 की power, minus 31 kg, और ये वाली जी सब use करना है, तो आयोग की आपको सवाल तो समझ में आ रहा होगा, speed निगालने के लिए, सबसे बड़ी बात, अगर ये circle में चल ला है, तो center की तरफ जो force लग रहा है, centipetal force, वो कहां से आएगा, उनिफॉर्म circular motion है, उनिफॉर्म circular motion है, तो center की तरफ जो force आ रहा है, वही तो centipetal force देगा, एक ही real force है, electrical force, यही देगा centipetal force, क्योंकि centipetal force, बच्चों कोई नया force नहीं होता है, तो electro static attraction, अब electro static attraction क्या होता है, दो कुलाम सला से 4 pi epsilon naught, charge q1, q2 over r का square, और centipetal force की value होती, mb square over r, भाई, अगर ये दो charge है, टेंद में पड़े होगे q1, और ये q2, तो इनके बीच electro static attraction जो है, ये plus है, ये minus है, तो ये जो attraction है, उसकी value तो इतना ही होती है, ना भाई, तो ये, अब यहाँ पे जब रखोगे, तो 1 by 4 pi epsilon naught, एक पे charge, एक वाले पे charge कितना है, बोलो, तो एक पे charge है e, और दूसरे वाले पे भी है e, और r का square, ठीक है, और ये जाएगा mb square over r, तो finally, जब हम ये force लिखते हैं, तो charge का sign नहीं रखते हैं, बच्चों, plus minus, नहीं रख तो ये, यहाँ से, finally, जो मुझे speed दिखेगा, वो दिखेगा, जो speed का calculation है, वो e square, और ये 4 pi epsilon naught, rm under root, this is the final solution of the speed, but ये variable के term में, हमें number के term में चाहिए, यह हमारा answer है, बट हमें ये number के term में चाहिए, तो सबकी value रख देते हैं, तो value रखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मेरे प्यारे बच्चों, तो ये यहाँ से, चलो value रख देते हैं, और calculate कर देते हैं, तो रखो सब लोग, यहाँ से speed v, charge 1.6 into 10 की power, minus 19 का square है जाएगा, divide करते हैं, 1 by 4 by epsilon naught की value होती है, 9 into 10 की power 9, तो ये multiply कर दो, 9 into 10 की power 9 से, और radius कितना है भई, तो radius दिया होगा, देखो, radius है, अपना 5 point into 10 की power minus 3, तो यहाँ से 5 point 3 into 10 की power, minus 11 radius है, और mass of the electron, 9 point 1 into 10 की power minus 31 kg, तो this is everything will be the under root, तो यह वाली जो चीज है, वो हमें आ जाएगी, तो यहाँ से जो speed v है, उस speed v की value आ जाती है, approximately calculate कर लेना, तो 2.2 into 10 की power, 6 meter per second आ जाएगी, जो की काफी जादा और अच्छा कासा speed है, तो यह वाली चीज हैंगा, तो I hope कि आपको यह बात समझ में आ गया होगा, और कोई एगर doubt है, कोई दिक्कत है, तो comment करो, I will reply, तो मेरे चैनल के साथ बने रहो, प्यारे बच्चों, हम नए वर्जन में SC बर्मा ला रहे हैं, नए चीज दिख रहे हैं, नए डाइग्राम, नए इमेज, बहुत मिनत लगता है, प्यारे बच्चों, ऐसा content होनाने में, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहो, thanks for watching this video,